मुंबई इंडियंस आईपीएल में फिर से नंबर एक पर आना चाहेगी, जब वो अबू धाबी में कोलकाता नाइट राइडर्स के खिलाफ खेलेगी। मुंबई ने अपने पिछले चारों मैचों में जीत हासिल की है। वहीं दूसरी ओर केकेआर को पिछले मैच में आरसीबी के खिलाफ बयासी रनों की शर्मनाक हार झेलनी पड़ी थी, लेकिन वो वापसी करने के लिए तैयार हैं। अब तक दोनों टीमों के बीच 26 मैच हुए हैं, जिसमें से 20 मुंबई ने और 6 केकेआर ने जीते हैं। केकेआर के लिए यह सवाल बना हुआ है कि क्या उनके प्रमुख स्पिनर सुनील नरेन, जिनका एक बार फिर से गेंदबाजी एक्शन संदिग्ध पाया गया था, वे खेलेंगे या नहीं। इसकी स्थिति अभी साफ नहीं हुई है। वह आरसीबी के खिलाफ भी नहीं खेले थे। मुंबई इंडियंस की बल्लेबाजी का दारोमदार कप्तान Rohit Sharma, Surya Kumar Yadav, Quinton de Kock, Hardik Pandya, Pollard आदि पर होगा। वहीं गेंदबाजी में Bumrah, James Pattinson, Trent Boult अच्छा कर रहे हैं। Rohit Sharma ने इस सीजन में अपने दोनों अर्धशतक अबू धाबी में ही बनाए हैं। केकेआर की सबसे बड़ी परेशानी उसकी बल्लेबाजों का निरंतर एक जैसा प्रदर्शन नहीं कर पाना है। आंद्रे रसेल अब तक सात मैचों में सिर्फ इकहत्तर रन बना पाए हैं। युवा शुभमन गिल, इंग्लैंड के worldcup विजेता कप्तान ऑइन मॉर्गन, नीतीश राणा और कप्तान Dinesh Kartik प्रमुख हैं, लेकिन कुछ मैचों को छोड़कर वे लगातार लंबी पारियां नहीं खेल पाए हैं। ये केकेआर के लिए सबसे बड़ी परेशानी है। केकेआर की गेंदबाजी भी ज़्यादा कमाल नहीं दिखा पा रही है, चाहे वो पैट कमिंस, प्रसिद्ध कृष्णा या शिवम मावी हों। हालांकि स्पिन में वरुण चक्रवर्ती अच्छा काम कर रहे हैं। नरेन के ना होने से आज कुलदीप यादव का मौका बन सकता है।